नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Suresh Parihar और ओशो mind talk में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ओशो mind talk में हमने ओशो ने, जो कि हमारे देश के एक बहुत ही महान ऐसे व्यक्ति हुए जिसने माइंड का बहुत ही अच्छे से अध्ययन किया था और दुनिया को बड़ी आसान भाषा में समझाया था, बताया था। उनका एक बहुत ही गहन एक सिद्धांत है जिसका नाम है कि Jo Tumhe Chahiye Wo Tumhe Milkar Rahega। अपनाओ इस खास सिद्धांत को। और ये सिद्धांत जो था वो धारणा से संबंधित था। तो साथियों, आज हम इसी सिद्धांत के बारे में बात करेंगे कि वो क्या सिद्धांत है। अगर उस सिद्धांत का हम उपयोग करते हैं तो हम हमारे माइंड को इतना विकसित कर सकते हैं कि वो माइंड पूरी बॉडी में इतनी एनर्जी दे सकता है, इतनी ऊर्जा दे सकता है कि हमारी बॉडी जो है वो बहुत ही अच्छे से एक्टिवेट हो जाएगी, काम करने लग जाएगी, काम करने की इच्छा होगी। और जब क्रम होगा तो हमें फल निश्चित तौर पर मिलेगा। दोस्तों, वो क्या सिद्धांत है? जब ओशो ये सिद्धांत बताते हैं तो उससे पहले वो चर्चा करते हैं महावीर के कुछ कथनों की, कि महावीर जिन्होंने आज से करीबन 5000 साल पहले कुछ लाइनें बोली, कुछ कथन बोले, कुछ सिद्धांत दिए, जिसमें ये था कि अगर आप कुछ पाना चाहते हो तो उसको देखना शुरू करो, आप उसको ऑब्जर्व शुरू करो, देखना शुरू करो, कुछ पाना चाहते हो तो। दूसरा ये था कि कुछ अगर खोजना चाहते हो, कुछ नया चीज़ निकालना चाहते हो, अगर कुछ उसमें से कुछ चीज़ जो है नहीं, जो दिख नहीं रही है, और उसको भी आप अगर देखना चाहते हो, कुछ खोजना चाहते हो, तो आप जो भावना है उससे संबंधित जो भावना है उसको ग्रहण करना शुरू करो, उसको एक्सेप्ट करना शुरू करो। तो ये बड़ी एक खास लाइनें थी और ये लाइनें उन्होंने समझाते हुए इस रूप में समझाई कि जैसे एक अतिथि आता है तो हमें जैसे ही पता चलता है कि अतिथि आ रहा है, तो उसी के साथ में हम उनके स्वागत में बहुत कुछ चीज़ों में बदलाव करने लग जाते हैं। उनके स्वागत का जो इंतज़ाम है वो हम पहले ही कर लेते हैं। तो जब हम उनके स्वागत का इंतज़ाम कर लेते हैं और फिर जब अतिथि आ, आता है तो उनके अंदर एक फ्रीक्वेंसी मैच होती है। तो इसी प्रकार से आपका माइंड और आपकी बॉडी जब दोनों की फ्रीक्वेंसी मैच होगी, जब दोनों के अंदर वाइब्स मैच होगी, जब दोनों एक लय में होंगे, तो आप, आप जो चाहोगे वो आप प्राप्त कर सकते हो। आपका माइंड, आपकी बॉडी एक उच्चतम स्तर पर काम करेगी। तो हम इस, इसी सिद्धांत को और आगे बढ़ाते हैं और आगे बढ़ाते हुए ओशो ने एक बहुत ही खास उदाहरण दिया जिससे हम वो मेन सिद्धांत समझ सकते हैं उसे खास उदाहरण से। और ये भी जो उदाहरण था वो करीबन 5000 साल पहले का था और चाइना से ये उदाहरण लिया गया कि चाइना में एक उस वक्त की एक चिकित्सा पद्धति थी, जो चिकित्सा पद्धति ये कहती थी कि हम कोई भी बीमारी है उस बीमारी के बीज को पकड़ लेवें। अगर हम कोई बीमारी के बीज को पकड़ लेवें तो वो बीमारी आगे नहीं बढ़ेगी, वो बीमारी बड़ी नहीं होगी। तो उसके अंदर हम उस इंसान को बीमार होने से रोक देंगे, क्योंकि सबसे पहले कोई बीमारी जब पैदा होती है तो उसका एक बीज पैदा होता है। जैसे कि बहुत बड़ा जो पेड़ आपको दिखता है वो पेड़ एक छोटे से बीज से बनता है, तो वो जो बीमारी है वो भी एक बहुत ही हल्की चीज़ों से बनती है। तो उन्होंने इसको और आगे बढ़ा बताते हुए ये बताया कि हमारे शरीर के अंदर सिर्फ खून की जो नाड़ियां हैं वही नहीं चलती, उस खून की नाड़ियों के अलावा विद्युत की नाड़ियां, इम्पल्स की नाड़ियां भी चलती है। कहीं भी हमें अगर सुई चुभती है तो तुरंत जो उसका पता है वो हमारे माइंड को चलने लग जाता है। तो वो जो नाड़ियां हैं वो विद्युत की नाड़ियां हैं, वो इम्पल्स की नाड़ियां हैं। उन्होंने बताया कि इसके अलावा भी एक तीसरी प्रकार की नाड़ी है, तीसरी प्रकार की एक आवेग है, तीसरे प्रकार का एक फ्लो है। और उस फ्लो को उन्होंने जो लाइफ से रिलेटेड एक फ्लो बोला कि एक प्राण शक्ति है, प्राण शक्ति है, प्राण का एक फ्लो है जो पूरे शरीर में बहता है, हमारे मन से, मस्तिष्क से वो शुरू होता है और पूरे शरीर पे बहता है। और जब वो बहता है तो वो अपनी जो स्किन है वहाँ से 700 टाइम्स वो बाहर की ओर सतह पर आता है। और उन 700 सतह में से भी मुख्यतया 107 सतह ऐसे पॉइंट्स का चुनाव किया गया जहां पर उसको हम प्रभावित कर सकते हैं। और कहते हैं कि जब भी कोई बीमारी आती है तो उससे पहले उस फ्लो के अंदर परिवर्तन होता है, उस फ्लो के अंदर बदलाव होता है और उसी फ्लो को अगर ठीक कर दिया जाए तो बीमारी आने से पहले ही हम उसको रोक सकेंगे। और ये जो सिद्धांत है वो एक्यूप्रेशर के तौर पर चाइना के अंदर उस ज़माने के अंदर शुरू किया गया कि डॉक्टर जिम्मेदार होगा अगर किसी को बीमारी हुई तो, और डॉक्टर जिम्मेदार इस बात से है कि बीमारी होने से पहले ही उसकी जो ये जो प्राण शक्ति है उसको ठीक कर दिया जाए।
दोस्तों, इसी का एक और रूप जो है वो भारत में भी आया और मर्म चिकित्सा के रूप में ये भी देखा गया और मर्म चिकित्सा के रूप में आज के ज़माने के अंदर भी इसकी प्रैक्टिस की जाती है कि बहुत सारे जो ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि हाथों में होते हैं और पूरे शरीर पर 107 प्रकार के पॉइंट्स होते हैं और उनको दबाकर और पूरी जो प्राण शक्ति है उसको मेंटेन किया जाता है। दोस्तों, इस प्राण शक्ति के साथ में ये देखा गया कि इस प्राण शक्ति के अंदर इस फ्लो का जो उद्गम है, जो इसका केंद्र बिंदु है, वो माइंड है, मस्तिष्क है, वो हमारे विचारों से जुड़ा हुआ है। और विचारों में ये देखा गया कि विचारों के अंदर जब बदलाव आता है तो इसमें भी बदलाव आता है। और विचारों के अंदर जो बदलाव है उसका भी जब मूल रूप तक पहुंचा गया तो उसका कारण निकला कि हमारी धारणाएं, कि हम विभिन्न प्रकार की धारणाएं बनाते हैं, हमारे विभिन्न प्रकार के विचार होते हैं, किसी के पॉजिटिव किसी के नेगेटिव। वो पॉजिटिव विचार चलते चलते हमारी पॉजिटिव धारणाएं बना लेते हैं और नेगेटिव विचार चलते चलते नेगेटिव धारणाएं बना लेते हैं। और इसका उल्टा भी पॉसिबल है कि धारणाएं अगर पॉजिटिव होगी तो हमारे विचारों के अंदर भी पॉजिटिविटी होगी, और जब विचारों के अंदर पॉजिटिविटी होती है तो वो पॉजिटिविटी हमारे पूरे जो प्राण वायु है, जो हमारा प्राण का जो फ्लो है उसको वो पॉजिटिव करेगी और हम स्वस्थ रहेंगे, खुश रहेंगे। हमारे शरीर के अंदर एनर्जी, शक्ति, पावर जो है वो मेंटेन रहेगी। हम शक्तिशाली अनुभव भी करेंगे और हम शक्ति के साथ में काम भी करेंगे, क्रम भी करेंगे। तो साथियों, अगर आप कुछ भी प्राप्त करना चाहते हो, आप जो कुछ भी चाहते हो और वो आपको मिले, तो इसके लिए एक धारणाओं से जुड़ा हुआ ये खास सिद्धांत जो ओशो ने बताया, इसकी आगे की जो डिटेल है वो हम part second, part third, part four में लाते रहेंगे। लेकिन ये एक मुख्य पार्ट है जो कि ये कहता है कि हम अगर हमारे विचारों पर काम करेंगे, हम अगर हमारी धारणाओं पर काम करेंगे, हम अगर पॉजिटिविटी के साथ में काम करेंगे तो हमारा मन जो है वो खुश रहेगा। और मन जो केंद्र हो, होता है पूरे शरीर के अंदर जो फ्लो प्रभावित हो रहा है प्राण शक्ति का, तो वो हमें पूरी प्राण शक्ति देगा, हमारे शरीर के अंदर पूरा फ्लो पूरा आएगा, हमें शक्ति पूरी मिलेगी। तो अगर हमारा किसी भी काम करने का मन है और हमसे वो अगर काम भी होने लग गया है तो उस वक्त हमारा मन और हमारे जो शरीर है वो एक फ्लो में आता है, एक तारतम्य में आता है, एक उनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो मैच होती है, उनकी वाइब्स मैच होती है और हमसे मैक्सिमम काम होता है, हमसे मैक्सिमम इनपुट दिया जाएगा। और अगर काम बहुत अच्छे से हुआ तो हमें उसका जो रिजल्ट है, फल है, वो अवश्य मिलेगा। और इस प्रकार से आप जो चाहते हो वो आपको मिलकर रहेगा। आपको इस धारणा से जुड़े हुए इस सिद्धांत का पालन करना है। तो उम्मीद करता हूँ कि osho talk में आज का ये एपिसोड आपके काम आया होगा। आपको ये अच्छा लगा तो इसको आप लाइक कीजिए। इससे जुड़े हुए विभिन्न जो पार्ट आप सभी इसको यहाँ पर मिलेंगे उनको भी ज़रूर देखना और हमारी इस वीडियो को लाइक करें। आपकी जो भी सुझाव, जो भी बातें हैं उनको आप कमेंट के रूप में हम तक पहुंचाएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।